नमस्कार, गुजरात चुनाव पर Capital TV का खास शो गुजरात की गद्दी देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। गुजरात को BJP का सबसे मजबूत गढ़ कहा जाता है। इसके पीछे की सबसे बड़ी वजह यह है कि गुजरात में BJP पिछले 27 साल से सत्ता में है और अगर 2022 के चुनाव में BJP विजय का क्रम जारी रखती है तो वो गुजरात में शासन करने के मामले में congress को भी पीछे छोड़ देगी। BJP के चाणक्य कहे जाने वाले अमित शाह गुजरात चुनाव पर खुलकर बात करते हुए दावा किया है कि इस बार BJP जीत के सारे रिकॉर्ड तोड़ डालेगी। साथ ही कहा BJP की लड़ाई सिर्फ और सिर्फ congress के साथ है। आम आदमी पार्टी को सबसे कमजोर पार्टी बताया, साथ ही विपक्षियों को करारा जवाब देते हुए सबकी बोलती बंद कर दी। तो आज गुजरात की गद्दी में अमित शाह BJP के प्लान पर ही चर्चा करेंगे। बातचीत के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
अमित शाह हुंकार भर रहे हैं, कह रहे हैं कि सबसे बड़ी जीत इस बार होगी। क्या है BJP का मास्टर प्लान?
मैं तो बड़ा आश्चर्यचकित हूं
जी,
कॉन्फिडेंस से गृह मंत्री अमित शाह के। वो कह रहे चुनाव तो हम जीत गए, उसमें तो कोई दिक्कत नहीं है,
सीट भी बता रहे हैं,
डेढ़ सौ सीट आएगी, वो बता रहे हैं डेढ़ सौ। और उसमें एक इंपॉर्टेंट बात वो ये भी कह रहे हैं, आम आदमी पार्टी को खाता भी नहीं खोलने देंगे। अब अमित शाह के पर्सनालिटी को समझ लीजिए। दिल्ली में जब चुनाव था, अमित शाह ने अपने हाथ में पूरी कमान ले ली थी। दिल्ली का ऐसा कोई इलाका नहीं था जहां अमित शाह ने रैली नहीं की। बहुत मेहनत की, रिजल्ट आया तो रिजल्ट आया, ऐतिहासिक जीत दिल्ली की जनता ने arvindkejriwal के हाथ दे दी। तीन जीते थे BJP वाले। ये उनका गढ़ है, ये उनका गढ़ है और ये अमित शाह का जिद है और ये अपने प्रतिद्वंदियों को उस तरीके से आईना दिखाने का काम। सचिन तेंदुलकर, बहुत क्रिटिसिज्म, बहुत सारी चीजें होती थी, तो वो कहता था कि मैं कुछ बयान नहीं देता, मेरा बल्ला जवाब देता है।
<laughs> जवाब देता है,
तो गुजरात का रिजल्ट जवाब देगा। और जिसकी बानगी जो है वो आज सवेरे सवेरे देखने को मिली।
कोई सूरत नॉर्थ का उम्मीदवार अचानक से गायब हो गया। गायब हुआ नहीं, ये केजरीवाल ने ट्वीट कर दिया कि उसको धमकियां मिल रही थी, वो गायब है, पता नहीं कहां चला गया, कहीं उसकी किडनैपिंग तो नहीं हो गई। देखिए, ड्रामा तो करने में केजरीवाल की कोई शानी नहीं। वो मनीष सिसोदिया और सारे लोग भाई गायब हो गया, गायब हो गया, गायब हो गया, बवाल मच गया। बोला इलेक्शन कमीशन जाएंगे तो वहां जाएंगे, वो पता नहीं कहां चला गया मेरा उम्मीदवार। कहीं नहीं गया था, वो इलेक्शन कमीशन गया और इलेक्शन कमीशन में कहा कि मैं अपना विड्रॉ कर रहा हूं। इलेक्शन कमीशन के अधिकारी ने पूछा भाई कोई जोर जबरदस्ती, कोई प्रेशर? बोला कोई प्रेशर नहीं, कोई प्रेशर नहीं, हमको नहीं लड़ना है इस पार्टी से चुनाव। और वो विड्रॉ कर लिया। और देखिए ये खेल क्या है, दिल्ली में पत्रकार लोग लिख रहे कि सूरत में क्या होगा, क्या सूरत में आम आदमी पार्टी बाजी मार लेगी? सूरत का एक उम्मीदवार विड्रॉ कर गया। सवाल कहां होता है, जवाब कहां से मिलता है। अब इन लोगों ने बवाल शुरू किया कि भाई ये किडनैपिंग करने की कोशिश की, लेकिन उस उम्मीदवार का एक वीडियो आ गया। उसने कहा मैं आम आदमी पार्टी से उम्मीदवार था, फला फला कंस्टिट्यूएंसी से, नॉमिनेशन करने के बाद मैं जहां प्रचार में जाता हूं वहीं मुझे लोग कहते हैं कि देशद्रोही है, टुकड़े टुकड़े गैंग है, कोई मुझे कहता है गुजरात विरोधी है, कोई कहता है गुजराती विरोधी है। मुझे नहीं लड़ना चुनाव ऐसी पार्टी से जिसमें जो है मेरी देशभक्ति के ऊपर सवाल खड़े हो जाए, मेरे हिंदुत्व, मेरे धर्म के ऊपर सवाल खड़े हो जाए। तो ये हकीकत। और मैं आपको ये बात जरूर कह सकता हूं कि अगर अमित शाह ने अपने लिए दो प्लान बनाया है, एक BJP डेढ़ सौ जीतेगी, लेकिन वो प्लान आधा है। पूरा प्लान क्या है कि अरविंद केजरीवाल को एक भी सीट नहीं जीतने देना है, इसके लिए कुछ भी करना पड़े वो करेंगे। तो ये दो धारी तलवार अमित शाह की। अब गुजरात के अंदर उन्होंने क्या कहा? उन्होंने कहा कि देखिए ये मीडिया वाले आप लोग अपना करते रहिए, कुछ करते रहिए, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। वहां लड़ाई congress पार्टी और भारतीय जनता पार्टी के बीच है।
congress पार्टी को धन्यवाद देना चाहिए अमित शाह को। क्या आपके कम से कम पांच परसेंट वोट जो आम आदमी पार्टी में जा रहे थे, ओवैसी में जा रहे थे, वो वापस congress के फोल्ड में आ गया वो, क्योंकि अमित शाह कह रहे कि भाई लड़ाई हमसे उसी से है और बाकी जिसको देना है देते रहिए। अब जितना ज्यादा वोट विपक्षियों का बटेगा, जीत हमारी उतनी ज्यादा होती चली जाएगी। तो ये एक नैरेटिव जो केजरीवाल वहां पे खड़ा करना चाह रहे, तो मैं देख रहा हूं पब्लिक ओपिनियंस को। एक दो दिन में हम लोग की भी टीम, हम लोग भी वहां पे जाएंगे जनता से बात करने। गुजरात में होगी Capital TV की टीम, तो आकलन ज्यादा बेहतर होगा। लेकिन जो कुछ भी मीडिया और इससे समझ में आ रहा है, आप दिल्ली में रह करके गुजरातियों को गाली दें, आप ये कहें कि भाई अब गुजराती लोग ही सरकार चला रहे हैं दिल्ली के अंदर केंद्रीय सरकार, आप साल भर अडानी अंबानी गुजरातियों को गाली देते रहे और वोट मांगने चले जाएं तो कहें भाई आपका लाडला हूं। तो ऐसे कपटी नेता से वहां की जनता तो जुड़ने वाली नहीं है। वो इसलिए भी क्योंकि वहां पे केजरीवाल तो मुख्यमंत्री नहीं बनने वाले, और जैसे शख्स को चूड़ा चूज किया गया है उसका भी अपना बड़ा बड़ा रिकॉर्ड है, सोशल मीडिया पे जाइए। तो ये जो अमित शाह का जो पूरा जो एजेंडा पूरा है, भारतीय जनता पार्टी की जीत वो आधा सक्सेस, केजरीवाल को बाकायदा नेस्तो नाबूद कर देना, ये दूसरा एम, यही अमित शाह की रणनीति का पूरा प्लान है।
जी धन्यवाद बातचीत के लिए।
धन्यवाद।
तो अमित शाह ने गुजरात विधानसभा चुनाव में BJP की रिकॉर्ड जीत का दावा किया है। अमित शाह ने साफ कहा है कि गुजरात में एक बार फिर से BJP की सरकार बनने जा रही है। इस बार BJP जीत के सारे रिकॉर्ड तोड़ देगी और सबसे ज्यादा सीटें जीतकर बहुमत से सरकार बनाएगी। बात तो सच है, गुजरात में BJP के गढ़ को हिलाना काफी ज्यादा मुश्किल है। विपक्ष जितनी भी कोशिश कर ले, अमित शाह और मोदी के प्लान से आगे नहीं निकल सकता और गुजरात की जनता को मोदी का साथ पसंद है। आज के हमारे शो गुजरात की गद्दी में फिलहाल इतना ही। देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।